तो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Jai Hind पर। आज मैं Ashish Keshari आप लोगों को Daily Gk में से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बताऊंगा, जो कि AirForce और Navy के एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताता हूँ कि इसका pdf का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे दिया जाएगा, जहाँ से आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो बिना किसी टाइम गंवाए। आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है हमारा, भारत में हरित क्रांति कब हुई थी? जी हाँ दोस्तों, भारत में हरित क्रांति कब हुई थी? आपके ऑप्शन से ऑप्शन ए उन्नीस सौ छाछठ, ऑप्शन बी उन्नीस सौ sixty seven, nineteen sixty seven, option D both A and B या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दोस्त आपका option number C both A and B, अर्थात भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ छाछठ में, उन्नीस सौ सड़सठ ये दोनों में, उन्नीस सौ छाछठ के लास्ट में, उन्नीस सौ सिक्सटी सेवन के पहले। और इसके जनक कौन थे? एम एस स्वामीनाथन। जी हाँ दोस्त, इसके जो जनक थे वो थे एम एस स्वामीनाथन। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में श्वेत क्रांति कब हुई थी? जी हाँ दोस्त, भारत में श्वेत क्रांति कब हुई थी? आपके ऑप्शन से ऑप्शन ए 1960, ऑप्शन बी 1965, ऑप्शन सी 1970 या ऑप्शन डी 1975। तो जो दोस्तों भारत में जो श्वेत क्रांति हुई थी वह हुई थी आपके ऑप्शन नंबर सी 1970। जी हाँ दोस्तों, 1970 में भारत में श्वेत क्रांति चालू हुआ था। और इसका दूसरा नाम क्या था दोस्तों? Operation flood. जी हाँ दोस्त, ऑपरेशन फ्लड के नाम से भी इसे दूसरा नाम से जानते हैं। और इसके जो जनक थे वो कौन थे? श्वेत क्रांति के जनक किसको कहा जाता है? वो थे वर्गीज कुरियन। जी हाँ दोस्त, वर्गीज कुरियन जो जी थे वह श्वेत क्रांति के जनक के नाम पर जाने जाते हैं। और इसका दूसरा नाम क्या था? Operation flood. कब स्टार्ट हुआ था? 1970 में। इसके जनक कौन थे? वो थे वर्गीज कुरियन। दूसरे नाम से क्या जाना जाता था? या ऑपरेशन फ्लड। किस श्वेत क्रांति किस चीज़ के लिए हुई थी? वो थी दूध के लिए, अर्थात मिल्क के लिए। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, चौधरी चरण सिंह के समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है? जी हाँ तो चौधरी चरण सिंह के समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन से option A Vijay Ghat, option B Kisan Ghat, option C Rajghat या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी किसान घाट। जी हाँ तो चौधरी चरण सिंह के समाधि स्थल को किसान घाट के नाम से जाना जाता है। और यह बात आती है विजय घाट। जी हाँ दोस्त, विजय घाट, विजय घाट जो है वह हमारे लाल बहादुर शास्त्री जी का है। लाल बहादुर शास्त्री जी के समाधि स्थल को विजय घाट के नाम से जाना जाता है। और जो राजघाट है वह हमारे महात्मा गांधी जी के समाधि स्थल को राजघाट के नाम से जाना जाता है। राजघाट के समाधि स्थल किसका है? वो है महात्मा गांधी का। विजय घाट समाधि स्थल किसका है? वो है लाल बहादुर शास्त्री का। और किसान घाट का समाधि स्थल किसका है? वह है चौधरी चरण सिंह का। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर को क्या कहते हैं? जी हाँ दोस्त, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन से ऑप्शन ए पनामा नहर, ऑप्शन बी स्वेज नहर, ऑप्शन सी कील नहर या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है दोस्त आपका ऑप्शन नंबर बी स्वेज नहर। जी हाँ दोस्त, भूमध्य सागर को लाल सागर जोड़ने वाली नहर को स्वेज नहर कहते हैं। अब आती है पनामा नहर। तो पनामा नहर किस सागर को किससे जोड़ती है? आपका वो है प्रशांत महासागर को, प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ने वाली नहर को क्या बोलते हैं? पनामा नहर। यह किसको जोड़ती है? प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से। और दूसरा है स्वेज नहर। स्वेज नहर तो पता ही चल गया भूमध्य सागर को लाल सागर से। अब तीसरा है कील नहर, तो यह जोड़ता है उत्तर सागर को बाल्टिक सागर से। जी हाँ दोस्त, बाल्टिक सागर मतलब उत्तर सागर को बाल्टिक सागर, सागर से जोड़ने वाली नहर को क्या बोलते हैं? वो उसे बोलते हैं कील नहर। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, नदियों का देश किस देश को कहा जाता है? जी हाँ दोस्त, नदियों का देश किस देश को कहा जाता है? आपके ऑप्शन से ऑप्शन ए भारत, ऑप्शन बी चीन, ऑप्शन सी बांग्लादेश या ऑप्शन डी नेपाल। तो दोस्तों नदियों का देश जो है वह किस देश को कहा जाता है? तो आपके ऑप्शन से ऑप्शन नंबर सी बांग्लादेश को नदियों का देश कहा जाता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बांग्लादेश। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के मसालों का बगीचा किस राज्य को कहा जाता है? जी हाँ दोस्त, भारत के मसालों का बगीचा किस राज्य को कहा जाता है? आपके ऑप्शन से option A Jharkhand, option B Paschim Bengal, option C Tamil Nadu या ऑप्शन डी केरल। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है दोस्त आपका ऑप्शन नंबर डी केरल। जी हाँ दोस्त, केरल को भारत का मसाला का घर अर्थात मसाला वाला राज्य कहा जाता है। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, सरोजा वैद्यनाथन किस क्षेत्र में सुविख्यात है? जी हाँ दोस्त, सरोजा वैद्यनाथन किस क्षेत्र में सुविख्यात है? आपके ऑप्शन से ऑप्शन ए मूर्तिकला, ऑप्शन बी नृत्य कला, ऑप्शन सी चित्रकला या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जो जी दोस्तों जो सरोजा वैद्यनाथन है वह विख्यात है आपके मूर्तिकला। जी हाँ दोस्त, मूर्तिकला के क्षेत्र में सरोजा वैद्यनाथन विख्यात है। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, पश्चिम बंगाल में रानीगंज किस लिए विख्यात है? जी हाँ दोस्त, पश्चिम बंगाल में रानीगंज किस लिए विख्यात है? आपके ऑप्शन से ऑप्शन ए रबड़ के लिए, ऑप्शन बी तंबाकू के क्षेत्र में, ऑप्शन सी कोयला के क्षेत्र में या ऑप्शन डी हीरा के क्षेत्र में। तो पश्चिम बंगाल में जो रानीगंज है वह विख्यात है आपके दोस्त कोयला के क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता है। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ।
लिंगराज मंदिर कहाँ पर स्थित है? जी हाँ दोस्त, लिंगराज मंदिर कहाँ पर स्थित है? आपके स्थित है ये अहमदाबाद में, भुवनेश्वर में, ऑप्शन सी कोलकाता में या ऑप्शन डी मुंबई में। तो लिंगराज मंदिर जो है वह स्थित है आपके ऑप्शन नंबर बी भुवनेश्वर में। जी हाँ दोस्त, लिंगराज मंदिर जो है वह भुवनेश्वर में स्थित है। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति से कौन संदर्भित होता है? जी हाँ दोस्त, भारत में सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति से कौन संदर्भित होता है? आपके ऑप्शन से ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी गृह मंत्री, ऑप्शन सी रक्षा मंत्री या ऑप्शन डी राष्ट्रपति। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दोस्त, भारत में सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति से कौन संदर्भित होता है? तो ये हैं आपके ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति। जी हाँ दोस्त, राष्ट्रपति भारत के भारत के सेनाओं के सर्वोच्च मतलब सर्वोच्च सेनापति से संदर्भित होता है। वो कौन है? आपके ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन है? जी हाँ तो सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन है? आपके ऑप्शन से ऑप्शन ए बुध, ऑप्शन बी शुक्र, ऑप्शन सी मंगल या ऑप्शन डी बृहस्पति। तो सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह है वह है आपके ऑप्शन नंबर बी शुक्र। जी हाँ, जो शुक्र ग्रह जो है वह सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह माना जाता है। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन नंबर है बारह, स्वशासन आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? जी हाँ दोस्त, क्वेश्चन नंबर बारह का है स्वशासन आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? आपके ऑप्शन से option A Mahatma Gandhi, option B Annie Besant, option C Byomesh Chatterjee या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों स्वशासन आंदोलन के जो प्रवर्तक थे वो है आपके option number B Annie Besant. जी हाँ दोस्त, एनी बेसेंट जी जो जी जो थी वह स्वशासन आंदोलन की प्रवर्तक थी। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? जी हाँ दोस्त, गांधी और इरविन के बीच में जो समझौता हुआ था वह कब हुआ था? आपके ऑप्शन ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनतीस में, ऑप्शन बी 1930 में, ऑप्शन सी 1931 में या ऑप्शन डी 1932 में। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है दोस्त, गांधी और इरविन का समझौता हुआ था वह हुआ था आपके ऑप्शन नंबर सी 1931 में। और वह किसके लिए हुआ था? वह हुआ था सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए। यह हुआ था सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, चिनाई बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? जी हाँ दोस्त, चिनाई बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? आपके option option A Narmada, option B Tapti, option C Mahanadi या ऑप्शन डी कृष्णा। जो चिनाई बांध का निर्माण हुआ है दोस्तों वह हुआ है आपका ऑप्शन नंबर सी महानदी पर। जी हाँ दोस्त, चिनाई जो बांध का निर्माण हुआ अभी हाल हुआ है वह है महानदी के ऊपर। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, बिंदुसार किस वंश का एक शासक था? जी हाँ दोस्त, बिंदुसार जो था वह किस वंश का शासक था? आपके ऑप्शन ऑप्शन ए मौर्य वंश, ऑप्शन बी गुप्त वंश, ऑप्शन सी गुलाम वंश या ऑप्शन डी तुगलक वंश। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है जो बिंदुसार था वह शासक था आपका ऑप्शन नंबर ए मौर्य वंश का। जी हाँ तो बिंदुसार था वह किस वंश का शासक था? आपका ऑप्शन नंबर ए मौर्य वंश का। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं और अपने पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करते बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि वीडियो से रिलेटेड आपको नया नोटिफिकेशन मिलता रहे। चल, चलते हैं इसी के साथ मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो की तरफ। इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करता हूँ। जय हिंद, धन्यवाद।